बारिश में बुखार, खांसी, कफ से बचने के लिए ज़रूर ट्राई करें ये Kadha. बस एक एक गिलास रोज़ सुबह, दोपहर और रात को सेवन करें और खांसी, सर्दी, बुखार उड़न छू हो जाएगा। बनाना है बहुत ही आसान, तो चलिए शुरू करें ये काढ़े की रेसिपी। सबसे पहले सॉस पैन गरम करने रखें लो फ्लेम पर और उसमें डालें पाँच लौंग। ये सर्दी को पिघलाने में मदद करता है। जब बुखार की दवाई से मुंह का टेस्ट कड़वा हो जाता है तो इलायची बहुत काम आती है। यहाँ हमने दो इलायची का यूज़ किया है। जब खांस खांस कर गला सूख जाता है तब दालचीनी काम आती है। इससे गले को राहत भी मिलती है। मलेरिया के बुखार में काली मिर्च का इस्तेमाल करें, इससे इम्यूनिटी बढ़ती है और बुखार से लड़ने की ताकत देती है ये। तो चलिए इन सारे इंग्रेडिएंट्स को 10 से 20 सेकेंड के लिए भून लेते हैं। बस इसे लो फ्लेम पर ही आपको भूनना है। और फिर इसमें ऐड करते हैं लगभग तीन ग्लास जितना पानी। अदरक से छाती में जमे बलगम यानी कि म्यूकस को साफ़ करता है। ये है अजवाइन के पत्ते, बहुत ही शक्तिशाली है ये, सर्दी खांसी के लिए ज़बरदस्त। इस तरह तोड़ के डालें ताकि इसका रस पानी में मिल जाए। तुलसी में एंटी बैक्टीरियल, एंटी फंगल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो कई तरह के बीमारी को दूर करने के साथ साथ इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। तो चलिए इसे अच्छे से मिक्स करके लेते हैं और इसे पाँच मिनट के लिए उबालने रखें, बिल्कुल इसी तरह। फिर इसमें ऐड करते हैं गुड़। गुड़ जब सारे आयुर्वेदिक घटक के साथ मिल जाती है तो गले की खराश और जलन में राहत मिलती है। तो चलिए इसे अच्छे से हमने मिक्स करके लिया। अब हम गैस बंद कर लेते हैं और इसे आपको सर्व करना है गर्मा गर्म। तो सबसे पहले इसे एक जार में हम निकाल लेते हैं। इस जार में हमने ऐड किया है थोड़े से नींबू के स्लाइसेस और फिर इस काढ़े को हम ऐड करते हैं। रोज़ाना नींबू का सेवन करने से रोग प्रतिकारक शक्ति हमारे में बढ़ती है। तो चलिए इसे हमने मिक्स किया और इस तरह से ढक दे और फिर इसे तीन से चार ग्लास बनाकर आप पूरा दिन इसका सेवन कर सकते हैं। चलिए नींबू के स्लाइसेस फिर ऐड करते हैं ग्लास में और हम ऐड करते हैं ये जो Kadha हमने बनाया है और इसे सर्व कीजिए गर्मा गर्म। दिल से बनाइए, दिल से खाइए। आज आपको ये काढ़े की रेसिपी Peth Puja में कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और इसी तरह Peth Puja के वीडियोस आपको पसंद आते हो तो ज़रूर इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thanks for watching Peth Puja.